असलाम अलेकुम इस वीडियो में मैं इस सीरीज की कनवर्जन्स चेक करूंगा सो लेट स्टार दे वीडियो तो सबसे पहले नोट करें कि यह जो सीरीज है इसकी जो एनफ टर्म है वो वन और एन प्लस वन इंट प्लस टू है तो इस तरह की जो सीरीज होती है इनको हम तो आम इसे पर पाOS के सॉल करते हैं और फिर उसके बाद इसकी जो है वो सीकों सा पार्शन सा बनानी है और वहां से फिर हम देखेंगे कि यह से कंवर्ज कर रही रही है कि आशें कि पार्शल टूकर में लिखता है E क्योंकि सारे linear factor हैं तो इनको लिखेंगे A over N plus B over N plus 1 और C आजाएगा C over N plus 2 अब मैं दोरन तरफ N into N plus 1 N plus 2 से multiply करूँगा left side पे 1 रह जाएगा तो यह term cancel हो जाएगा कि right side पे A into N N plus 1 N plus 2 plus B यह B के साथ भी हमाँ पास यही वाले तीनों factor आजाएगे N into N plus 1 N plus 2 और similarly C के साथ भी जो है हम इनी तीन factors को multiply कर देंगे यह N जो है इस N से cancel हो जाएगा N plus 1 N plus 1 से और N plus 2 N plus 2 से तो अब हम आपस 1 के साथ रह गया N plus 1 N plus 2 B के साथ रह गया N into N plus 2 और C के साथ रह गया N into N plus 1 तो यह अब दुबारा मैं यह जो टर्म्स बची है इनको दुबारा मैंने यहां पे mention कर दिया कि यह टर्म आग अब यह सारे linear factor है तो सबसे पहले N को 0 put कर दें जहाब यह N वहां 0 put करेंगे left side पे 1 है A के साथ 1 into 2 रहे जाएगा बाकी terms हो है उनका coefficient 0 हो जाएगे तो A की value आजाएगी 2 जो डिवाइड करेंगे A की value आगी 1 over 2 next N plus 1 को 0 के एकल रखें आज़े N की value आगी minus 1 तो B जो है वो हमारे पास आजाएगा minus 1 into minus 1 plus 2 1 B की value आगी minus 1 बाकी दोड़ो factors 0 हो जाएगे फिर हम N plus 2 को equal to 0 रखेंगे यहां से N की value आगी minus 2 तुबारा हम N को minus 2 put करेंगे तो C की value यहां से हमारे पास आजाएगी minus 2 डाला इसके बार minus 2 plus 1 minus 1 तो C की value हमारे पास आगी 1 over 2 तो यह तीनों unknowns जो थे A, B, C उनकी values हमने find कर लिये हैं अब यह जो मारे पास relation है में राइट साइट पे A, B और C की value पुट कर दूगा लेफट साइट को as it is यह रखेंगे तो लेफट साइट यह आगी राइट साइट पे A की जगा 1 over 2, B की जगा minus 1 और C की जगा 2 डालेंके लिखी जाएंगी इस तरह की जो सीरीज है इसको हम कहते है टेलिस्कोपिंग सीरीज पार्चल सम पाइंट करेंगे इसकी और वहां से पर हम देखेंगे सीरीज करेंगे अब सीकों पार्चल सम यह सीरीज है इसकी और यह इस तरह की टालते रहें तो यह इस तरह की टरम जैट होंगी फास्ट टर्म प्लस सेकंड टर्म प्लस सेंट टर्म अन्प टू सवान का मतलब है ऐस्ट्व यह इस त्री डू गाओं होगा और इसी तरह समड़ और वहमारे पास के सम पर्शूं टर्म होगा 100 ग्राव्स टर्म संप और स above संके जो टाम्स नहीं को यूज करेंगे तो सबसे पहले में न को रखूंगा तो एस वन जो है वह आजाएगा वान अवर टू माइनस वन रखें तो वन एवर टू आ गया और यहां पर रखें गया दो फॉ प्लस पॉल खीए को है स्ट न वा गी है अब देखेंगे विच एक्स वान प्लस अक्स्ट यह निकिंड सम फॉस्ट तू थी विच आंप सब्सक्राइब टू प्लस वान की लिए यहां पर टू रखे तो वन वर फोर आजाएगा तो रखे तो यह यह दो टामजा की अब इनको सिप्लिफाय कर ल 1 by 2 minus 1 by 2 cancel 1 over 6 or minus 1 over 3 इनको हम इनको solve कर लेते हैं LCM के तुरू यहां भे हम इसका LCM देख लेते हैं कि 1 over 6 minus 1 over 3 किसके को लाएगा LCM लेंगे 6 LCM आ गया और answer आ गया minus 1 over 6 1 over 4 minus 1 over 6 plus 1 by 8 term बाइचे की तो S2 की value मैं पास ही आगी next हम find करते है S3 which is sum of first 3 terms 1 by 2 यह first term हमने जो है वो find की थी अब second term भी अभी हमने S2 में find की थी which is 1 by 4 minus 1 by 3 plus 1 by 8 और third term आ जाएगी जब हम N को यहां पर 3 रखेंगे वन जी कि 1 by 6 minus 1 by 4 और 3 to the 6 plus 4 10 तो यह मारे पास आ गई 1 over 10 तो यह जो first 2 terms है इनका already sum हमने S2 में find किया था which is 1 by 4 minus 1 by 6 plus 1 by 8 तो इसका मतलब है इस term और यह जो next term है हम इसका हम find कर लेते हैं तो महारे पास 1 by 4 में जा से यह minus 1 by 4 को as it is लिख लेते हैं और यह जो minus 1 by 4 है इसको 1 by 8 से हम solve कर लेगे तो 1 by 4 यह 1 by 8 और minus 1 by 4 का हमने LCM लिया तो 8 LCM आ गया simplify करेंगे answer आ जागा minus 1 by 8 तो यह 1 by 4 minus 1 by 8 और यह plus 1 by 10 as it is तो यह s3 के value आ गया s4 हम find करते हैं और यहां से कोशिच करेंगे कि हम फिर इसका जो s n वह find कर सके तो यह s4 का मतलब first four terms का जो है वो sum है first three term का sum जो हो s3 है वो अलड़ी आपने find किया हूए which is 1 by 4 minus 1 by 8 plus 1 over 10 जो 4 term में वो हम n को 4 रखेंगे जो में पास सीरीज है so 1 by 8 जो 4 हम रखेंगे तो वाल पास आ जाएगा 1 by 8 minus 1 by 5 और simplify हो के last term आजेगे 1 over 12 यह 1 by 8 और minus 1 by 8 cancel यह minus 1 by 5 और plus 1 over 10 को हम simplify कर लेते हैं 10 LCM आ गया 1 minus 2 और यह answer आ गया minus 1 over 10 तो इसका answer आ गया 1 by 4 minus 1 by 10 और last term जो बच्ची है वो 1 over 12 आ गया तो यह वाल पास से 4 आ गया तो यहां से हम generalize करने को शुश्च करते हैं यह जो 1 by 4 है यह fixed है यह हर टर्म में 1 by 4 आ रहा है 3 पर 1 by 4 आ रहा है as 2 में भी आ रहा है तो इसको तो fixed है यह fixed है यह जो 10 है इसको हम लिख सकते हैं 2 into 5 2 into 5 और 5 को हम लिखेंगे 4 plus 1 यह 4 जो है वह S4 के लिए हम इसको यहां पर 4 plus 1 किया 12 को again लिखेंगे 2 into 6 और 6 को हम लिख लेंगे 4 plus 2 यह हमाँ बस यह जो 4 है again S4 को cross point कर रहा है तो अब हम आगे S5 इस formula को use करते हुए S5 भी बता सकते का S5 क्या होगा 1 by 4 fixed है यह term fixed remain रहेगी और जो अगली term होगी वह होगी 5 plus 1 into 2 12 होजेगी और next term होगी 5 plus 2 into 2 which is 1 by 14 तो S5 पीस formula से हम बता सकते हैं तो it means हमने यहां से generalize कर लिए अगर हम Sn find करें तो क्या difference आएगा 1 by 4 fixed 1 over 2 into n plus 1 और next term होगी 1 over 2 into n plus 2 तो यह हमने Sn का formula find कर लिए सब्सक्राइब है from these calculation S1, S2, S3, S4 और अब हम आपास S10 आगे और Sn के उपर हम limit apply करेंगे and approaches to infinity क्योंकि यह sequence of partial sum के नहीं सिक्वेंस के लिए हम जो हम limit and approaches to infinity यूज करते हैं 1 over 4 के उपर limit apply नहीं होगी 1 over 2 n plus 1 के उपर limit apply होगी और 1 over 2 n plus 2 जो term है इसके उपर limit apply होगी जब हम limit डालेंगे तो 1 over infinity आ जाएगा और जब भी 1 over infinity और 1 over infinity 0 होता है तो यह दोनों term 0 हो जाएगी तो और आला आंसर 1 over 4 तो इसका मतलब है sequence of partial sum जो है वो convergent है और अगर sequence of partial sum convergent है तो यह जो series है जो given series है हमें यह भी क्या होगी यह भी convergent होगी और इसका sum जो होगा वो 1 by 4 के एकवल होगा चैनल को subscribe करें वीडियो का like करें thanks for watching